नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव भारद्वाज, को फाउंडर RealtyRhinos, और आज एक और वीडियो लेके आया हूं मैं आपके साथ, आपके लिए, जिसके अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं SMARTWORLD ONE DXP के बारे में। क्या अपडेट्स हैं यहाँ पे। तो अभी जो फेज वन है वो काफी हद तक सोल्ड आउट हो चुका है और जल्दी आपको फेज टू मिलेगा आ, सुनने को आ, कि लॉन्च हो रहा है, उसका लाइसेंस वगैरह आ जाएगा और वो भी लॉन्च हो जाएगा फेज टू। तो सोलह एकड़ के अंदर आठ टावर्स ऑलरेडी लॉन्च्ड हैं और आठ टावर्स अभी आने वाले हैं। तो आठ टावर्स के अंदर मतलब 80 परसेंट इन्वेंट्री सोल्ड आउट हो चुकी है, 2.5 इन्वेंट्री बिल्कुल सोल्ड आउट हो चुके हैं, दो तीन यूनिट्स बची हुई होंगी। 3.5 भी ऑलमोस्ट सोल्ड आउट है। 4 BHK के अंदर इन्वेंट्रीज अभी अवेलेबल है जो 2600 स्क्वायर फीट है, लगभग साढ़े तीन चार से चार करोड़ के बीच में इन्वेंट्रीज का जो है प्राइस जाता है। तो मैं आपको यहाँ पे कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा इस पूरे प्रोजेक्ट की। इनकेस अगर आप फर्स्ट टाइम आए हमारे चैनल पे तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन हिट कर दीजिए, क्योंकि इस टाइप के वीडियोस मैं लगातार लेके आता रहता हूँ। और अगर आपने हमारे चैनल का एक भी वीडियो मिस कर दिया तो समझ लीजिए आपने अपना लाखों करोड़ रुपए का लॉस कर दिया। क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ? क्योंकि हम आपके हेल्प करते हैं सही टाइम पे, सही प्राइस पे, सही बिल्डर के साथ, सही लोकेशन पे, राइट पोर्टफोलियो के अंदर एंट्री करने के अंदर, और सही टाइम पे और सही प्राइस पे हम एग्जिट भी करवाते हैं आपसे। और अगर आपने कोई इंफॉर्मेशन मिस कर दी, बेल आइकन हिट नहीं करा, तो हो सकता है आप लाखों करोड़ रुपए गवा दें और या फिर ना बचा पाए। सो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन हिट कर दीजिए।
हाय गाइस, मेरा नाम है गौरव भारद्वाज।
तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। और शुरुआत करने से भी पहले आ, मैं आपके साथ एक वीडियो शेयर करता हूं यहाँ पे, so that you can have better clarity about its location, कि एग्जैक्टली लोकेशन कहाँ है हमारी इस पूरी प्रोजेक्ट की। SMARTWORLD ONE DXP near airport. तो ये बेसिकली इसकी लोकेशन है, बिल्कुल दिल्ली के नियर है, दिल्ली और gurgaon के बॉर्डर पे है इसकी जो लोकेशन है। बिल्कुल प्राइम एरिया के अंदर सोलह एकड़ का लैंड बैंक है यहाँ पे, इसके अंदर ये प्रोजेक्ट है, बिल्कुल दिल्ली एयरपोर्ट के काफी नजदीक है। और यहाँ पे आपको 2.5, 3.5, 4.5 बेडरूम की इन्वेंट्री मिलती है। एक बार द्वारका एक्सप्रेस वे कंप्लीट हो जाता है तो बिल्कुल मेन द्वारका एक्सप्रेस वे से इसकी एंट्री रहने वाली है। दिस इज द सोलह एकड़ की जो साइट है जहाँ पे सोलह टावर्स हैं। आठ टावर ऑलरेडी लॉन्च हैं, आठ टावर अभी आने वाले हैं। प्लस एक कमर्शियल है, high street mall, Golf Course Dwarka हो गया आपका दिल्ली की जो है इसका एक्सप्रेस एक बार कंप्लीट हो जाता है तो मेन एक्सप्रेस वे से इसकी एंट्री रहने वाली है। ग्रीन बेल्ट छोड़ के ही इसकी साइड का स्टार्ट हो जाता है। तो इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर सेक्टर 21 का मेट्रो स्टेशन दिल्ली काफी नजदीक है इस लोकेशन के। और जो एक्सप्रेसवे का जो फ्लाईओवर है जहाँ पे बिल्कुल नीचे उतरता है वहां पे इसकी लोकेशन है। So I hope you got the some clarity about its location. तो अभी यहाँ पे मैं आपको लोकेशन के अलावा भी कुछ और इंपॉर्टेंट डिटेल्स बता देता हूँ यहाँ पे कि जो मैंने आपको ऑलरेडी वीडियो के अंदर भी दिखाया है अभी यहाँ पे। तो इसकी लोकेशन के आसपास मेजर लैंडमार्क्स आ जाते हैं, वो आ जाता है आपका Aero City, IGI airport, cyber city, Dwarka sector 21 का metro station, international convention centre, golf course Dwarka, Vegas mall हो गया, प्लस अभी द्वारका के अंदर एक वन भारत वंदना पार्क भी बन रहा है, प्लस इसके अलावा एक फुटबॉल और क्रिकेट इंटरनेशनल स्टेडियम भी बन रहा है। ये जो 6 7 8 मेजर लैंडमार्क्स है जिसकी वजह से आने वाले टाइम के अंदर यहाँ पे इस लोकेशन की डिमांड काफी बढ़ेगी मार्केट के अंदर। प्लस इसके अलावा यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट के एंगल से भी अगर आप देखोगे तो काफी प्राइम लोकेशन रहने वाली है ये। ओके, इसके अलावा अगर मैं बात करूं यहाँ पे नेक्स्ट ग्रोथ कॉरिडोर रहने वाला है Dwarka Expressway, जो एक बाईपास बन रहा है एन एच एट का। कनेक्टिविटी के लिहाज से काफी जबरदस्त है, मैसिव ट्रांसफॉर्मेशन होने वाली है। और these are the 6 international landmarks जो मैंने आपको बताया। Aero City, India international convention centre हो गया, डिप्लोमेटिक इंक्लेव 2 हो गया, 18 होल का Golf Course हो गया द्वारका के अंदर, इंटीग्रेटेड स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हो गया, Bharat Vandana park and integrated transportation hub. तो छह मेजर लैंडमार्क्स है जिसकी वजह से आने वाले टाइम के अंदर इस लोकेशन की डिमांड बढ़ेगी और यहाँ पे जो भी इन्वेस्टमेंट आप कर रहे हैं वो काफी अच्छा खासा एप्रिसिएशन आपको देके जाएगा। तो आईआईसीसी ऑलरेडी मैसिव प्रोजेक्ट है, जस्ट लाइक प्रगति मैदान, इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर है, बहुत ही जल्दी इसका भी आपको इनॉग्रेशन देखने को मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पे दस हजार लोगों की सीटिंग कैपेसिटी का ऑडिटोरियम बन रहा है, ट्वेंटी थाउजेंड लोगों के लिए मल्टीपर्पज एरिना है। इसके अलावा इंटीग्रेटेड ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है जिसके अंदर ISBT, interstate bus terminal, metro, airport की कनेक्टिविटी है, प्लस रेलवे स्टेशन। तो बिजवासन रेलवे स्टेशन भी है यहाँ पे, आपका मेट्रो लाइन भी है सेक्टर 21 की जो आने वाले टाइम के अंदर इस प्रोजेक्ट के बिल्कुल पास से होकर गुजरेगी, प्लस एयरपोर्ट की कनेक्टिविटी रहेगी और आपका जो आईएसबीटी है वो भी बड़े पास में है। तो एक इंटीग्रेटेड ट्रांसपोर्टेशन रहेगा इस लोकेशन के पास, प्लस इंटीग्रेटेड स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स भी रहेगा नाइनटीन बी के अंदर। बावन एकड़ लैंडमार्क करा गया है, अलग से रखा गया है, जिसके अंदर आपका फीफा का फुटबॉल स्टेडियम रहेगा, प्लस एक क्रिकेट स्टेडियम भी रहेगा। इसका जो कंस्ट्रक्शन वो ओमैक्स करेगा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के आधार पर। इसके अलावा चार और स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स भी बन जाएंगे 2023 तक। तो डिप्लोमेटिक एंक्लेव 2 ऑपरेशनल हो जाएगा, 18 होल का Golf Course ऑपरेशनल हो जाएगा, भरत वंदना पार्क बन जाएगा। और ये रिसेंट अपडेट्स हैं मार्केट के इस प्रोजेक्ट के आसपास जो डेवलपमेंट हो रहा है। और इसके आसपास 15 इंटरनेशनल स्कूल्स हैं, 7 मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल हैं, प्लस फाइव फाइव स्टार होटल्स हैं। प्रॉक्सिमिटी के अंदर काफी मेजर लैंडमार्क्स हैं, स्कूल्स, कॉलेजेस, हॉस्पिटल। तो एक सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आसपास, तो वो ऑलरेडी यहाँ पे है। और प्राइस ट्रेंड की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे काफी कंपिटिटिव प्राइस है आपका इस लोकेशन के अंदर।
जो लगभग आपका तेरह चौदह हज़ार रुपये से लेके और सत्रह हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट के आसपास जाता है। तो अगर आप देखोगे अक्रॉस Gurgaon तो ये काफी कंपिटिटिव प्राइस है आने वाले टाइम के अंदर। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कि क्यों यहाँ पे आने वाले टाइम के अंदर एप्रिसिएशन होगा और कितना होगा, अगर वो मैं आपको एक बॉल पार्क फिगर बताऊँ तो लेट मी शो यू एक बॉल पार्क फिगर क्या एप्रिसिएशन हम एक्सपेक्ट करते हैं और यहाँ पे क्यों इतना एप्रिसिएशन आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि अभी जस्ट ए मोमेंट, तो यहाँ पे अभी द्वारका एक्सप्रेस से डेवलपमेंट हो रहा है, उसने अपना पेन गेस पेन पेस गेन कर लिया है। तो यहाँ पे लगभग तेरह हजार रुपए के आसपास है, बारह तेरह हजार रुपए पर स्क्वायर फीट का जो रेट है वो एस्टेब्लिश हो चुका है। जैसे ही India international convention centre complete होगा, आईआईसीसी, वो बहुत एक जबरदस्त चीज है प्रगति मैदान की तरह, और आने वाले टाइम के अंदर बहुत सारे लोग यहाँ पे इसीलिए ही अपार्टमेंट ले रहे हैं, ले रहे हैं क्योंकि आईआईसीसी आ रहा है। तो वहाँ पे जैसे ही आईआईसीसी कंप्लीट हो गया, चौदह साढ़े चौदह हजार का रेट बिल्कुल एस्टेब्लिश हो जाएगा मार्केट के अंदर, जो ऑलरेडी हो भी चुका है। 2023 के एंड तक लगभग या 24 के स्टार्ट में आपका द्वारका एक्सप्रेस ऑपरेशनल हो जाएगा, तब यहाँ पे लगभग सोलह हजार रुपए के आसपास का रेट एस्टेब्लिश हो जाएगा इस मार्केट का एवरेज, इस लोकेशन का, और स्पेशली वो सेक्टर्स जो दिल्ली के नियरेस्ट हैं। उसके बाद टनल कंप्लीट हो जाएगी, एयरपोर्ट से कनेक्टिविटी हो जाएगी, जो मैंने आपको बताया इंटीग्रेटेड ट्रांसपोर्टेशन का हब हो जाएगा। इसके अलावा लार्ज स्केल रेजिडेंशियल लोग मूव इन करना स्टार्ट कर देंगे और उस टाइम पे अठारह हजार रुपए के आसपास का प्राइस टच कर जाएगा। और इसके अलावा उसके बाद रिटेल एंड ऑफिस ऑपरेशनल हो जाएँगे आने वाले टाइम के अंदर। द्वारका का जो गोल्फ कोर्स है वो ऑपरेशनल हो जाएगा, तो बीस हजार रुपए के आसपास का रेट टच हो जाएगा इस लोकेशन का। और एक बार डिप्लोमेटिक एंक्लेव टू स्टार्ट हो गया तो वहाँ पे एरोसिटी टू ऑपरेशनल हो गया, तो लगभग बाईस हजार रुपए पर स्क्वायर फीट का रेट यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली टच कर जाएगा। तो ये जो मैंने आपको मेजर लैंडमार्क्स बताए हैं उसकी वजह से रेट्स एप्रिशिएट होगा, इंक्रीज होगा और इस लोकेशन के आसपास भी इंक्रीज होगा ही होगा। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ प्रोडक्ट की कॉन्फ़िगरेशन की, तो यहाँ पे 2.5, 3.5, 3.5 प्लस सर्वेंट एंड 4.5 प्लस सर्वेंट, तेरह सौ सतहत्तर स्क्वायर फीट से लेके और छब्बीस सौ स्क्वायर फीट तक के आसपास के कॉन्फ़िगरेशन अवेलेबल हैं। और यहाँ पे आपको जो फैसिलिटीज और एमिनिटीज मिलती हैं जो द्वारका में या जनकपुरी में और रोहिणी में, वेस्ट दिल्ली में, शालीमार बाग में, जनकपुरी में, विकासपुरी में, उन जगह जो फैसिलिटीज एमिनिटीज नहीं मिलती हैं इवन फ्लैट्स के अंदर या इंडिपेंडेंट फ्लोर्स के अंदर, वो फैसिलिटीज एमिनिटीज आपको यहाँ पे मिलती हैं इस प्रोजेक्ट के अंदर। फॉर एग्जाम्पल 24 into seven coworking space मिलेगा जो कोविड के टाइम जिसकी काफी जरूरत महसूस करी गई थी। इसके अलावा मल्टीपल वाटर फीचर्स रहेंगे, लगून की थीम है इस प्रोजेक्ट की। थर्ड, यहाँ पे वर्ल्ड क्लास इंटरनेशनल लेवल का फिटनेस सेंटर रहेगा।
प्लस शेफ ऑन कॉल रहेगा इनकेस अगर आपके घर में कोई गेस्ट आते हैं, कोई छोटी मोटी पार्टी है आपके पास। मेडिटेशन कबान्स रहेंगे प्रोजेक्ट के अंदर, फॉरेस्ट गार्डन्स रहेंगे, प्लस एम्पी थिएटर रहेगा। इसके अलावा प्लेन्स एंड शेड्स रहेंगे, होम ऑटोमेशन रहेगा सैंडलर के द्वारा, जिसका कंप्लीट पैकेज है, सो दैट आप अपने स्मार्टफोन से अपने पूरे घर को मैनेज कर सको। कर्टेन्स हो गया, डोर्स हो गए, इसके अलावा लाइट्स हो गई, वो सारी चीज़ आप अपने फोन से मैनेज कर सकते हो। इसके अलावा लोकेशन मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया, बिल्कुल प्राइम, बिल्कुल Dwarka Expressway पे इसकी लोकेशन है, वहीं से ही एक्सेस है। और ये इसका साइट प्लान है। So you can see two B H K plus study जो येलो कलर के आपको दिख रहे हैं, ये ऑलमोस्ट सोल्ड आउट है। दो तीन इन्वेंट्रीज यहाँ पे बची हुई है येलो कलर की। Three B H K plus study अठारह सौ छह स्क्वायर फीट है, ये वाली जो यूनिट्स हैं जो आपको रेड कलर में दिख रही है। Three B H K plus study plus utility आपको ये दिख रही है, दो हज़ार पंद्रह स्क्वायर फीट वाली यूनिट है ये। तो ये वाली सन फेसिंग यूनिट्स हैं, ये दिल्ली ग्रीन फेसिंग यूनिट्स हैं। इसके अलावा जो ब्लू कलर की जो यूनिट्स हैं ये है आपका फोर बी बेडरूम की यूनिट्स। तो ये फेज वन है, आठ टावर्स हैं A B C D E F G H और ये I J K L M N O P, ये आपके फेज टू के अंदर लॉन्च होंगे। और ये आपका रिटेल है, यहाँ पे भी अगर आप कमर्शियल इन्वेस्टमेंट देख रहे हो तो वो आप यहाँ पे देख सकते हो। ऑलराइट, तो ये बेसिकली पूरा लेआउट है इसका। इस टाइप का फसाड रहने वाला है इस प्रोजेक्ट का। ये वाटर बॉडीज है सेंट्रल के अंदर, that's how it's going to look like. तो इस तरफ आपका Dwarka Expressway दिखेगा और ये लगून फेसिंग है। तो ये फोर बेडरूम की यूनिट्स हैं। दिस इज अनदर व्यू और ये आपका स्विमिंग पूल का व्यू है, क्लब का व्यू है। सो, यहाँ पे आपका क्लब है, you can see this and this is the amphitheatre. तो यूनिट प्लान्स की अगर मैं बात करूं तो ये आपका फोर बेडरूम प्लस सर्वेंट का लेआउट है। तो यहाँ से आप एंट्री करते हैं, drawing and dining area L type के अंदर, plus bedroom number one, bedroom number two, bedroom number three and master bedroom number four. और यहाँ पे ड्रेसिंग एरिया के लिए भी काफी स्पेस दिया हुआ है। और हर एक रूम के अंदर बालकनीज मिलेंगी आपको। For example this is the balcony, this is the balcony common between two this bedrooms, this is the balcony that is common between this bedroom and this drawing and dining area, and this is the kitchen area, and this is the utility room और you can say servant room. तो इसका एक्सेस सेपरेट है बाहर से। इसके अलावा इससे छोटा साइज है 2015 स्क्वायर फीट का, three bedroom plus servant quarter. इसकी एंट्री यहाँ से है। अगेन एल टाइप के अंदर ड्राइंग एंड डाइनिंग एरिया है, space for study room, bedroom number one and bedroom number two and master bedroom number three, and this is the servant room, utility room. तो इसकी एंट्री सर्वेंट क्वार्टर की एंट्री सेपरेट है, मेन एंट्री सेपरेट है, एंड अगेन बालकनी कॉमन है, drawing and dining area this bedroom के अंदर, इस बेडरूम के अंदर सेपरेट बालकनी और इस बेडरूम के अंदर एक अनदर सेपरेट बालकनी है। अगर इसके इससे छोटा साइज देखूं तो यहाँ पे 1806 स्क्वायर फीट की यूनिट है ये विदाउट सर्वेंट रूम।
So this is the entry L type के अंदर drawing and dining area, space for study room. अगर इसको आप चाहो तो होम ऑफिस भी रख सकते हो, और अगर आप चाहो तो यहाँ से वॉल हटा के अपने लिविंग एंड डाइनिंग एरिया को बड़ा कर सकते हो। This is the kitchen area, bedroom number one, bedroom number two, bedroom number three. So again balconies है, प्लस इसके अंदर सर्वेंट रूम नहीं है। इससे जो छोटा साइज है, सबसे छोटा साइज है वो 2.5 बेडरूम प्लस स्टडी है। तो अगेन एंट्री यहाँ से है, एल टाइप के अंदर drawing and dining area, space for study room, bedroom number one, bedroom number two, and this is the kitchen, this is the balconies. All right, so that's how uh, uh, it's uh, uh, layout is going to look like. काफी एफिशिएंट लेआउट है इसके। कंप्लीट व्हाइट गुड्स का पैकेज भी मिल रहा था अर्ली बायर्स के लिए, हाई एंड होम ऑटोमेशन मिल रहा था, एक लाख दस हजार स्क्वायर फीट के आसपास का क्लब है। ऑल राइट, और ये बेसिकली इसके फीचर्स थे जो भी प्रोडक्ट्स था। अब आ जाते हैं प्राइसिंग के ऊपर। तो प्राइसिंग ब्रॉडली क्या है, और अभी एक ऑफर चल रहा है जिसके बहुत ही कम टाइम बचा हुआ है, और रियल एस्टेट प्रॉफिट ऑफर। तो इसके अंदर क्या है pricing, again let me show you कि कुछ दो टाइप की यूनिट्स हैं यहाँ पे, lagoon facing and non lagoon facing. तो जो हमारी इंटरनल फेसिंग यूनिट्स थी इसको हम लगून फेसिंग यूनिट्स बोलते हैं, जो भी हमारी इंटरनल फेसिंग यूनिट्स हैं, these are the lagoon facing unit, this is the lagoon. और जो हमारी एक्सटर्नल यूनिट्स हैं वो या तो दिल्ली ग्रीन व्यू फेसिंग है या फिर सिटी फेसिंग है, Dwarka Expressway फेसिंग है। ऑलराइट, तो दोनों का प्राइस अलग है। क्या है प्राइस आरपीओ के अंदर, लेट मी शो यू। और जो प्राइस है यहाँ पे ऑलमोस्ट ऑल इंक्लूसिव है एक्सेप्ट आपका जीएसटी। तो ये this this is the pricing that you can see. तो अलग अलग पेमेंट प्लान है। अगर थर्टी थर्टी फोर्टी का पेमेंट प्लान है तो तेरह हजार सात सौ पचास रुपए पर स्क्वायर फीट का रेट है। और नॉन लगून फेसिंग का, यानी कि या तो दिल्ली ग्रीन फेसिंग या फिर सिटी फेसिंग, चौदह हजार दो सौ पचास रुपए का रेट है लगून फेसिंग यूनिट का थर्टी थर्टी फोर्टी के पेमेंट प्लान के अंदर। तो आपको थर्टी परसेंट पेमेंट देना है at the time of booking, completion of super structure पे thirty percent, application of OC पे thirty percent and on offer of possession ten percent. उसके अलावा नाइन्टी फाइव फाइव परसेंट का पेमेंट प्लान है, उसके अंदर रेट आ जाता है दस हजार दो सौ निन्यानवे रुपए, जो आपको अलग अलग जगह दिख भी रहा होगा, दस हजार तीन सौ रुपए पर स्क्वायर फीट। तो नॉन लगून फेसिंग दस हजार तीन सौ रुपए है और लगून फेसिंग दस हजार सात सौ रुपए पर स्क्वायर फीट है। नाइन्टी फाइव परसेंट पेमेंट देना है आपको थर्टी डेज के अंदर और फाइव परसेंट देना है at the time of possession. उससे ठीक नीचे प्लान है नाइन्टी टेन, इसके अंदर दस हजार छह सौ, दस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए पर स्क्वायर फीट का रेट आ जाता है। उससे नीचे है एटी टेन टेन और फिर सेवेंटी थर्टी। तो सेवेंटी थर्टी के अंदर लगभग साढ़े ग्यारह हजार का और ग्यारह हजार आठ सौ रुपए का पेमेंट प्लान आ जाता है, जहाँ पे सेवेंटी परसेंट पेमेंट देना है at the time of booking, यानी कि थर्टी डेज के अंदर। ट्वेंटी परसेंट पेमेंट देना है एप्लीकेशन ऑफ ऑक्यूपेशन सर्टिफिकेट और टेन परसेंट देना है at the time of offer of possession. तो ये डिफरेंट प्राइसिंग थी। और इसके अलावा भी कुछ और कस्टमाइज प्लान है, अगर आप फिफ्टी फिफ्टी पेमेंट प्लान करना चाहते हो तो उसका भी ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है। तो अगर आप इस प्रोजेक्ट में इंटरेस्टेड और अगर आपको इंटरेस्टिंग लगा है तो मेक श्योर आप इन दिए नंबर पे कंटेक्ट कर सकते हो हमारी टीम को, और हमारी टीम आपको असिस्टेंस करेगी एक बेस्ट पॉसिबल ट्रांजैक्शन एक्सपीरियंस दिलवाने के अंदर इस प्रोजेक्ट के अंदर। और अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन हिट कर दीजिए, क्योंकि इस टाइप के वीडियोस मैं लगातार लेके आता रहता हूँ। और अगर आपने हमारे चैनल का एक भी वीडियो मिस कर दिया तो समझ लीजिए लाखों करोड़ रुपए का लॉस कर दिया।
और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कर दीजिए। इनकेस अगर आपका कोई क्वेश्चन है, क्वेरी है, सवाल है तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हो, इन दिए हुए नंबर पे कॉल कर सकते हो। और अगर आपको वीडियो बहुत अच्छा लग गया हो तो प्लीज इसको शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, दोस्तों के साथ, सो दैट किसी ना किसी की हेल्प हो सके एक सही प्रॉपर्टी डिसीजन लेने के अंदर। So that's all is about this video guys, thank you so much for watching till here. मिलता हूं मैं अभी आपको नेक्स्ट।